इंडिया में आपने मैसूर पाग तो बहुत जगा खाया होगा लेकिन कहगा भी आपने देखा है कि यह मैसूर पाग बनता कैसे है नहीं ना तो आज हम आगए है जी नापपूर के ताजबाग में आपको दिखाने कि यह जो मैसूर पाग है वो आक्चुली बनता कैसे है तो कीजसे 10 दे 10,000 तर कैसे गुमानते रहना पड़ता है अगया है कि नक्स के दल रहे है यह इसमें बेसन और मैधा सबर्दा इसे अभी किटी तेर गुमाना पड़े गो और वंद्रा से पीश को और कुछ जलता है इस पर? कि पिछले कुछ फंद्रा मिनिट से लगाता है रहे डो यह केरें इसे ही यह पक जाते है और दूसरा है इसे गुमाते रहेने सी इस्पकता नहीं है तो यह करें कि इसे ऐसा है रखवी ओल्डिश ठेक हो चूका और इसके पाद इसके लालेगा वो उपर से ये देख लेगी जी तो टेल डालने से आप के रहें ये खस्ता हो जाएगा तो मुलायम हो जाएगा सॉफ्ट हो जाएगा तो ऐसे गैप में डालना पड़ते है एक साप्ती जालते पूरा में तो रंदेख लोगी कित्ता जादा बढ़िया रन आचुगा है इस प दीरे दीरे तेल डाला जा रहे है और कंटिनुसली इसको घमाया जा रहे है कि खुश्बू भी आने लगी अभी भी दीनी की हो गया तेल डालिया बुरा ये थर्ड टाइम डल रहा है तेल अभी इसमें तो ये तेल कौन से यूज़ करते हैं ये रिफाइंड होई तो एक बार में कित्ते किलो बना रहे हैं ये पंद्रा किलो पंद्रा से बीस किलो तो ये तो ये गरम गरम अभी इस पर डाली जाएगी ये देखे लिए कितना बड़िया रंग आ गया इस पर ये क्या के लाएं इसमें ये काजू बदान से मिच्चा देता अच्छा ये उपर से डलते है मैसुरी पाल के ये सजावट के हिसाब से मलदा उपर से देखें अच्छाने में भी आता हो क्या के लिए उपर क्रंची रहते हैं काफी काफी क्रंची रहते हैं मैसुरी पाल एक नंबर आपके सबस्यादा यही चीज बिखती है तो रेड़ी है इसके बस अभी पीसिस करेंगे दस से पंदरा मिटेट होगा तो यह आपे ना इसकी कटेगी शूरू हो रही है तो यह पंदरा से बीश क्या प्राइज रहते हैं अपने काफी चोटे पीस करते हैं किसके साथ पसंद करते हैं यह ऐसा ऐसा खाया जाते हैं यह मंदब कीस तड़े आते हैं, इसके बादने के खाते चाहिए कीस तड़े आते हैं कोली थोड़ी नहीं नहीं आ है कर देंगे कर दो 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 कि जो हमारा मैसूर पाक है, वह बन के एकड़म रेड़ी है और इसे अभी काउंटर पडारा जा रहा है कर दो कर दो कर दो कर दो